गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। सुबह से ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। यहाँ पे ब्रेकफास्ट चल रहा है, जो मॉर्निंग टाइम में हमारे घर में चने बनते हैं, तो आजकल मैं ये चीज़ नहीं दिखा पा रही हूँ, थोड़ा लेट से स्टार्ट करती हूँ ब्लॉग। एंड एक साइड में बन रहा है दाल और दूसरी साइड में मैंने गैस पे रखा है कटहल की सब्ज़ी बनने वाली है, तो ये मैंने बॉईल करने के लिए यहाँ पे रख दिया है। और ये थोड़ी देर में मैं बॉईल हो जाएगा। वैसे तो हम प्रेशर कुकर में ही बॉईल कर सकते हैं, लेकिन मैं जो रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ वो बहुत ही अच्छी रेसिपी है, मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है, तो वही मैं आज आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ। तो मैं इसको कढ़ाई में बॉईल कर रही हूँ और कढ़ाई में बॉईल करने के बाद, ठंडा करने के बाद इस तरीके से मैंने मैश कर दिया है। तो यहाँ आप देख रहे हैं बॉईल करने के बाद काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है, तो बहुत ईजिली हो जाता है। यहाँ पे मैंने चार प्याज कट के रखा कट करके रखा है, मिर्च और साथ में यहाँ पे लहसुन को थोड़ा सा कूट ले रही हूँ। और उसी कढ़ाई में मैं जस्ट ऑयल डाल दे रही हूँ। मस्टर्ड ऑयल मैंने डाला है क्योंकि मस्टर्ड ऑयल में ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनती है और आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। और यहाँ पे मैंने ऑयल में डाल दिया है तेज पत्ता और यहाँ पे साइड साइड में पकड़ा, वही मम्मी दिखा रही थी कि इससे ये ना ब्लैक मतलब ये पकड़ लेगा। <laughs> मैं बोली कोई बात नहीं, बाद में वॉश हो जाएगा। तो बस उसको मैंने पानी से वॉश करके ऐसे ही मैंने कढ़ाई रख दी। और ये जो सब्ज़ी बनेगी ये कटहल की, ये जो कटहल होता है ना, जो छोटे छोटे जब कटहल होते हैं उस टाइम पे जब तोड़े जाते हैं उसकी सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनती है। तो यहाँ पे मैंने डाला है थोड़ा सा दालचीनी, लौंग वगैरह जो भी मसाले होते हैं, जो गरम मसाले में खड़े मसाले आते हैं ना, वही मैंने डाला है। उसके बाद मैंने डाल दिया है प्याज और सबसे पहले मैंने जीरा वगैरह सब कुछ मैंने डाल दिया था। तो यहाँ देखिए बड़ी इलायची, बड़ी इलायची आप लोग इसमें ज़रूर डालिएगा। और मैं प्याज को भून ले रही हूँ, थोड़ा बहुत सॉफ्ट करना होगा। एंड उसके बाद मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ लहसुन, जिसको मैंने कूट के रखा था। और आप इसी तरीके से आप डालिएगा। और ये सब्ज़ी थोड़ा सा टाइम लगता है बट बहुत ही टेस्टी बनता है, सबकी अपनी अपनी पसंद होती है। तो बस ऐसे ऐसे मैं भून ले रही हूँ। उसके बाद मैं थोड़ा सा ढक के भी पकाई हूँ। एंड उसके बाद आपको ऐड करना है कटहल को, जो मैंने ऐसे करके रखा था। तो बस इसको मैं कटहल को थोड़े थोड़े करके डाल ले रही हूँ। और ये सब्ज़ी ड्राई बनती है, आप मसाले वाली भी बना सकती हैं, लेकिन मैं अभी ड्राई, मुझे ड्राई सब्ज़ी इसकी बहुत ही ज़्यादा पसंद है। सो मैं ऐसे ढक के और बीच बीच में चलाऊँगी और पकाते भी रहूँगी। ये बिल्कुल ही लो फ्लेम पे, जितना लो फ्लेम हो जाए उतने पे आपको इसको पकाना होगा। देन मैं इसको ढक दे रही हूँ और थोड़ी देर बाद मैं इसमें ऐड करूँगी मसाला। तो कम से कम पाँच मिनट तो ये पक गया है। एंड उसके बाद मैं इसको फिर से हटाई इसका ढक्कन और अच्छे से मैं इसको चला लूँगी। और चलाने के बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हल्दी पाउडर और मैं जीरा और काली मिर्च पाउडर ऐड करूँगी, धनिया पाउडर ऐड करूँगी। ये रेसिपी बहुत लोग बनाते होंगे बट मैं आज अपने वीडियोस में आप लोग को दिखा रही हूँ।
और मुझे ये रेसिपी खाए हुए काफ़ी टाइम लास्ट टाइम मम्मी बनाई थी तो उसका टेस्ट मुझे पता नहीं क्यों अच्छा नहीं लगा था। मम्मी को पसंद आया था बट ये मैं बिल्कुल ड्राई वाला बना रही हूँ। एंड उसके बाद ये सारे मसाले ऐड करने के बाद मैंने मसाले भी आपको बता दिए। थोड़ा सा आपको लास्ट में आपको डालना होगा इसमें गरम मसाला। गरम मसाला इसमें डालना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। सो लास्ट में मैं उसमें डाल दूँगी। नमक भी मैं इसमें ऐड करूँगी अभी और नमक ऐड कर, इसको थोड़ा बहुत ही लो फ्लेम पे पकाना है। और ये फाइनली पंद्रह मिनट बाद ये सब्ज़ी बन के रेडी हो चुकी है और इस तरीके से है, बिल्कुल ड्राई, बहुत ही टेस्टी लगती है, इसमें टमाटर नहीं डालना होता है। तो बताना सब्ज़ी कैसी बनी है और कौन-कौन इस रेसिपी को बनाता है ये भी आप लोग बताना।
Hey everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? हो बहुत ही अच्छे होंगे। ब्लॉग अभी कैमरे के सामने मैं अभी आ रही हूँ और ब्लॉग को कंटिन्यू कर रही हूँ। सुबह भी ना यहाँ मैं बैठी हूँ क्योंकि लाइट चली गई है और फिर रूम में बिल्कुल भी लाइट नहीं है। एक बल्ब जो जलता है उससे बिल्कुल लाइट ही नहीं होता है, दो जलता है तो थोड़ा बहुत रहता है। तो बस मैं इसी वजह से यहाँ पे आप लोगों से आई हूँ, आंगन में बैठी हूँ। धूप यहाँ पे बहुत तेज की धूप। और मैं बताऊँ तो आज मैंने शैम्पू किया है जो मैंने Purplle से मंगाया था, गुड्स वाइब्स का जो मैं शैम्पू और कंडीशनर मंगाई थी वही मैंने आज अपने बालों में लगाया है। और आज तो मैं रिव्यू नहीं करूँगी क्योंकि आज इसके बाद जब भी मैं शैम्पू करूँगी उसके बाद मैं आप लोगों के साथ रिव्यू शेयर करूँगी। मुझे काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट लग रहा है अपने हेयर एंड एक दो बार और मैं यूज़ करूँगी, उसके बाद मैं आप लोगों से शेयर करूँगी उसकी रिव्यू। और आज मैं कुछ और की रिव्यू आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ आगे। तो चलिए अभी ब्रेकफास्ट कर लेते हैं, फिर मैं आप लोगों से मिलती हूँ। तो बस मैं आप लोग के साथ रिव्यू करने वाली हूँ Purplle के tea tree essential oil के बारे में। और ये आ, कौन से लोग, कैसे स्किन के लोग यूज कर सकते हैं, क्या इसके बेनिफिट्स हैं और इसको यूज कैसे करना है ये भी मैं आपको बताने वाली हूँ। तो ये देखिए इसकी पैकेजिंग कुछ आउट ऑफ पैकेजिंग कुछ इस तरीके से है और ये इसकी जो क्वांटिटी है वो टेन एम एल की है। एंड इसकी जो प्राइस है, प्राइस मैं बता दूं टू फिफ्टी है, बट मैं लिंक इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी, आप लोग वहां से परचेज करेंगे तो ये आपको टू हंड्रेड से आ, कम में मिल जाएगा और बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो और इसकी जो मैं सेल्फ लाइफ की बात करूं नाइनटीन टू ट्वेंटी वन है, दो साल की इसकी सेल्फ लाइफ है।
और एसेंशियल ऑयल के बारे में आप लोग बहुत कुछ जानते होंगे, लेकिन मैं बस इस वाले एसेंशियल और टेटरी के बारे में मैंने तीन एसेंशियल ऑयल मंगाया है, उसका मैं इसके बाद उसकी रिव्यू करूँगी। तो इसको मैंने यूज़ कर रही हूँ, इस तरीके से मैंने हटा दिया है। और उसके बाद इसमें देता है एक ड्रॉप ये दिया हुआ है, जिससे आप एसेंशियल ऑयल निकाल के और आपको लगाना है। और ये है एक छोटे से बोतल में, तो आप देख रहे हैं ये इतना छोटा सा बोतल है, इसका नेट वेट कितना है ये लिखा हुआ है, मेंशन है। और ये कांच की एक बोतल है, पैकेजिंग अच्छी है, लेकिन हाँ आपको थोड़ा संभाल के रखना होगा इसको यूज करने। इसको यूज कहाँ करते हैं, कब करते हैं, तो आप इसको यहाँ पे जो बेनिफिट इसके दिए हुए हैं वो लिखे हुए हैं। अगर आपके फेस पे रिंग झाइयाँ हो रही है, आपके फेस डल हो रही है, तो आप इसको यूज कर सकते हैं। अगर आपको एक्ने की प्रॉब्लम हो रही है तो भी आप इस एसेंशियल ऑयल को यूज कर सकते हैं। एंड अगर आपके, आप अपने बालों में भी इसको यूज कर सकते हैं। अगर आपको डेंड्रफ की प्रॉब्लम हो रही है, आपको इचिंग हो रही है, तो भी अपने, आप अपने बालों में भी इसको यूज कर सकते हैं। आ, आप चाहें तो कॉम्ब में थोड़ा सा लगा के और आप कंघी कर लीजिए, तो इस तरीके से आप यूज कर सकते हैं। एंड इसके बहुत सारे यूजेस हैं, आगे मैं आपको बताऊंगी। उससे पहले मैं इसको यूज कैसे करना है ये मैं आपको बताती हूँ। देखिए मैं इसको ऐसे खोल ले रही हूँ और आप इसको, इसकी जो स्मेल होती है काफ़ी ज़्यादा हार्ड होती है, तो आप इसको ऐसे मत यूज़ करिएगा। आप इसको मॉइस्चराइज़र में मिक्स करके लगा सकते हैं, या फिर आप अपने जो डेली क्रीम लगाती हैं उसमें आप इसको मिक्स करके लगा सकती हैं, या फिर किसी ऑयल में मिक्स करके लगा सकती हैं। तो आपको जैसे हमें लेना है, आपको इसमें से तीन ड्रॉप्स लेना है, दो या तीन ड्रॉप्स लेना है। इससे पहले ले रही हूँ जो मुझे क्रीम लगाना है, मैंने अभी क्रीम नहीं लगाया है, तो बस मुझे रिव्यू करना था इसी वजह से। तो मैं यहाँ पे ले ले रही हूँ क्रीम, जो मेरा डेली क्रीम है। तो यहाँ पे मैं डेली यूज वाली जो मेरी क्रीम है उसको मैं ले ले रही हूँ। और उसके बाद इसमें मुझे, मैं इसमें दो या तीन ड्रॉप एसेंशियल ऑयल के मिक्स कर, और बस इसको आप इस तरीके से मिक्स कर सकते हैं, ठीक है। एंड उसके बाद आप अपने फेस पे इसको लगा लीजिए। जैसे आप डेली क्रीम लगाते हैं वैसे ही बस आपको इसको लगाना है अपने फेस पे, और ये आपकी स्किन में बहुत ही अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा। और आगे मैं थोड़ा सा और इसके बारे में बता
अगर आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो रही है, बेजान हो रही है, अगर आपके स्किन पे एक्ने की प्रॉब्लम है, इन्फेक्शन की प्रॉब्लम हो रही है, इन्फेक्शन हो रहे हैं, तो आप इस Purplle के टी ट्री एसेंशियल ऑयल को यूज़ कर सकते हैं। आप अपने स्किन पे बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। और अगर आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा ड्राई है, आपको आपके स्किन को ये हाइड्रेटेड रखता है। आप आ, कोई भी अपने आ, जैसा कि मैंने आपको दिखाया, कोई भी चीज़ में आप क्रीम में दो तीन बूंदे इसकी मिलाइए और उसके बाद आप अपने फेस पे लगाइए। अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा दाग धब्बे हैं तो आप इसका एक
एक स्पून आप हनी का लीजिए या फिर कर्ड भी ले सकते हैं और उसमें कुछ बूंदे, दो या तीन बूंदे आप इसके लगाए मिलाइए टी ट्री एसेंशियल ऑयल के और उसके बाद आप पंद्रह मिनट तक आप रखें और फेस वॉश कर लीजिए। धीरे धीरे अगर आपको एक्ने है तो उसकी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी, कुछ हफ्तों में दूर हो जाएगी। अगर आपके फेस पे बहुत ही ज़्यादा गहरे दाग हैं, मुहासे के दाग हैं, तो आप इसको कॉटन से इसको लगाइए, आपके दाग और मुहासे ठीक हो जाएंगे। डेंड्रफ की प्रॉब्लम को भी दूर करता है। अगर आपके हेयर बहुत ही ज़्यादा ड्राई हैं तो भी आपके हेयर को सही करता है। एंड अगर आपके हेयर में ग्रोथ नहीं हो रहा है तो भी ये आपके हेयर को लॉन्ग करता है। तो इसके बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी, आप लोग चेकआउट कर लीजिएगा। चलिए ब्लॉग को कंटिन्यू करती हूँ।
तो ये शाम का टाइम था और यहाँ पे मेरी तबीयत बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गई थी, मुझे बहुत ही चक्कर आ रहे थे। जब भी मैं खड़ी हो रही थी तो आंखें, आंखों के आगे अंधेरा छा जा रहा था। देन यहाँ पे मेरा चेक हो रहा है बीपी। मम्मी बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो रही थी, डांट रही थी कि टाइम से खाना वाना कुछ भी नहीं हो पा रहा है, इसी वजह से हो रहा है। तो बस यहाँ पे पापा आ गए हैं मेरे रूम में और पापा शाम का नाश्ता कर रहे थे और यहाँ पे बीपी चेक हो रहा था क्योंकि मुझे बहुत ही ज़्यादा चक्कर आ रहा था। और बस यहाँ पे वही चेक हो रहा था तो मेरा बीपी इस टाइम पे लो था। तो बस यहाँ पे स्पॉश भी आ गया है रूम में और मम्मी मुझे यहाँ पे देख रहे हैं तो बहुत डांट रही थी। तो यहाँ पे बस पापा देख रहे थे कि कितना है। और शाम मैं दोपहर में बिल्कुल ब्लॉग नहीं बनाई थी। जब मैंने रिव्यू किया ना उसके बाद मैं जस्ट लेट गई थी और बस मैं ये शाम को ही मैंने कैमरा लगाया था और मैंने अपना रूम ठीक किया था। उसके बाद थोड़ा बहुत काम था वो सब मैंने किया था और मैंने पोछा बाद में लगाया था, आ, लेकिन उसके बाद मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी। और उसके बाद यहाँ पे पापा चेक कर रहे हैं कितना है क्या है। यहाँ मम्मी मुझे कुछ बातें समझा रही थी कि ज़्यादा काम मत करो, तो मैं यही सोचती हूँ ना इधर की ना उधर की, आ, मतलब करो तो भी प्रॉब्लम, ना करो तो भी प्रॉब्लम। एंड उसके बाद यहाँ पे मैं कल कोई ब्लॉग नहीं बनाई थी, दूसरे दिन का मॉर्निंग का क्लिप है और मैं नहीं बना पाई थी क्योंकि तबीयत ठीक नहीं लग रही थी मुझे। तो यहाँ बस मैं मम्मी को धनिया पूड़ी खाने का मन हुआ था तो वही मैं ग्राइंड कर रही हूँ और वो दो बार बना था और ये तीसरी बार बन रहा है, तो उनको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। तो फिर बोले कि फिर बनाओ, तो मैंने बोला कि मम्मी पूड़ी नहीं बनाऊंगी क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ऑयली हो जाता है
और बस मैं प्लेन रोटी बना दे रही हूँ वो भी सही रहेगा, वही टेस्ट आएगा, थोड़ा सा ऑयल कम रहेगा, बस यही रहेगा। वो फिर बोली ठीक है। तो यहाँ पे मैंने ग्राइंड कर लिया है धनिया पत्ती को और सामने ही यहाँ पे मैं जगह है वहीं पे मैं रख देती हूँ। किचन में भी काफ़ी जगह है लेकिन वहाँ साइड में रखती हूँ। एंड उसके बाद यहाँ पे मैंने कढ़ाई में डाल दिया है ऑयल और मैं अभी बनाने जा रही हूँ सोयाबीन एंड आलू की ड्राई वाली सब्ज़ी। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले फ्राई कर ले रही हूँ सोयाबीन की जो बड़ी होती हैं, उसको मैं फ्राई कर ले रही हूँ और भूनने के बाद इसका टेस्ट काफ़ी, कई बार तो भूनने के बाद भी स्पॉच खा लेते हैं। एंड यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसको ऐसे क्रश कर ले रही हूँ, जो प्याज वगैरह कट किया था ये फ्राई हो चुका है, इसको मैं निकाल ले रही हूँ। और ये दो दिन का ब्लॉग है समझ लो आप। और उसके बाद यहाँ पे मैं सब इसमें मसाले ऐड कर रही हूँ। जो भी जीरा साबुत जीरा होता है, साबुत जीरा, मेथी वगैरह। और यहाँ पे आप मेरा फेस देख सकते हैं, उतरा हुआ सा लग रहा है क्योंकि ठीक नहीं थी मेरी तबीयत, लेकिन क्या जो भी है सब काम वाम तो रहता ही है। खाना नहीं बनाएंगे तो खाएंगे क्या, ये भी हो जाता है। देन यहाँ देखिए प्याज वगैरह, प्याज टमाटर सब कुछ ऐसे सॉफ्ट हो चुका है। यहाँ पे आलू है, ये सारे मसाले हैं। और मुझे ये वाला स्पाइस बॉक्स मुझे ज़्यादा पसंद आता है घर वाला, मैंने वहाँ जो रखा है ना वो मुझे ज़्यादा पसंद नहीं आता है। सारे मसाले ऐड कर ले रही हूँ, वही जो बेसिक मसाले होते हैं, जीरा, धनिया एंड काली मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक, गरम मसाला, यही सारे बेसिक मसाले होते हैं। सो ये सारा कुछ मैंने ऐड करके और इस तरीके से ढक दिया है प्याज को। यहाँ पे मम्मी बनाना ख़रीद के लेके आई हैं और ये दिखा रही थी मुझे कि ये कैसा है और आप लोगों को दिखा रही हूँ, आप लोग बताना मम्मी ने कैसा ख़रीदा है क्योंकि मम्मी आप लोगों से स्पेशली दिखा रही हैं। एंड ये सारे मैं मैश कर ले रही हूँ। आलू है और आलू को मम्मी ने ही सुबह सुबह बॉईल कर दिया था। एंड ये सब कुछ डालने के बाद मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा पानी। कभी-कभी मैं बिना पानी के भी पकाती हूँ, बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है। देन मैं इसमें मिक्स कर ले रही हूँ सोयाबीन। बस ये रेसिपी सिंपल सी थी, लेकिन स्टार्टिंग वाली जो मैंने कटहल की सब्ज़ी की रेसिपी इस ब्लॉग में शेयर की थी वो आप लोगों को पसंद आई होगी। इसमें जो टर्मरिक पाउडर था, मतलब हल्दी पाउडर, ये ख़त्म हो चुका था स्पाइस बॉक्स में, तो ये बड़े वाले डब्बे में स्टोर करके रखा जाता है हमारे घर में, तो इसमें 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 ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ। यहाँ मैं धनिया वाला आटा गूंदना था मुझे, मैंने आटा निकाल लिया है, ड्राई आटा, एंड उसके बाद मैं इसको मिक्स कर ले रही हूँ। उसमें मैंने थोड़ा सा अजवाइन भी डाला है, थोड़ा सा मैं डालूंगी नमक, और ये सब कुछ डालने के बाद मैं इसको गूँथ लूँगी। अजवाइन नमक मैंने पहले ही मिक्स कर लिया है आटे में। उसके बाद में ये धनिया पत्ती का जो पेस्ट था ये मैं डाल रही हूँ। थोड़ा सा पानी ऐड करके डाल रही हूँ क्योंकि फिर वेस्ट क्या करना है ना।
और मैं गूँथ ले रही हूँ आटा। बस मम्मी को बहुत ही ज़्यादा मन हो रहा था खाने के लिए, इसी वजह से मैं बना रही हूँ। मुझे उतना ज़्यादा पसंद नहीं आता है धनिया वाली पूड़ी या फिर धनिया वाले पराठे या फिर रोटी, कुछ भी मुझे पसंद नहीं आता है। तो बस यहाँ पे सिंपल ही बना रही हूँ। चलिए ब्लॉग को एंड करती हूँ, मिलती हूँ आप लोग के साथ नेक्स्ट ब्लॉग में। और आप लोग ऐसे बना सकते हैं सिंपल रोटी धनिया वाली। चलिए bye bye, take care, love you all.